इन्सानियत को शर्मसार करने वाला ये कोई पहला मामला नहीं है इससे पहले भी कई ऐसे मामले सामने आए हैं लेकिन इससे पहले हमने ज़्यादा तर सुना है कि नवजात बच्ची को कोई जाड़ियों में फैंक कर फरार हो गए लेकिन इस बार ये नवजात बच्चा लड़का था जिसे कोई फत्याबाद शहर की भाटिया कालाउनी की जाड़ियों में फैंक गया और बच्चे को जानवर तक नोच खा गए अब ये तो पुलिस की तहकिकात के बाद ही पता चलेगा कि इस बच्चे को उसकी मा यहां रख कर चली गई या फिर मामला कुछ और है उस बच्चे को यहां खेलने आये कुछ बच्चों ने ही देखा तो लोगों को बताया लोग यहां जमा हो गए और पुलिस को इतला दी गए लेकिन इस बच्चे का कसूर क्या था इस बच्चे ने अभी दुनिया देखनी थी लेकिन दुनिया देखने से पहले ही इस बच्चे को इसके अपनों ने इस दुनिया से विदा कर दिया कोई आए यहां देने के लिए इसको नए जी कोई आपका कि अबदानी किसे कोई पता ने पुलिस को किसे ने सूजना दी थी पुलिस को ने बच्चों ने दी आपका अशू कमार जो आपकी कलोनी में जो नवजाद सीशू मिला है क्या पूरा माम लाई है सर यहां साम का टेम था मोसम ठंडा था और बच्चे खिर ने निकल गए इदर उदर खिल रहे थे जो उन्होंने इदर उदर देखा बॉल खिल रहे शुक्माद वगएरा इनुट उन्होंने देखा तो यहां बच्चा पढ़या हुए पर यह फिर यहां सुभंदों को इदर तोग यह जो पता नहीं कितना बढ़ा है पुलिस इनफोर्मेशन दे दी बिल्कुल देजहां पहुंचि इसकी इन्फोर्मेशन कर रही है जिसकी था चिकीकार्ण आगी है पुलिस अपका का मुकेश समय अ कर दो कर दो कर दो